नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप सभी लोगों का Knowledge Gain चैनल पर स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करते हैं जो हमारा Three Phase Loco है उसमें जो ऑक्सिलरियाँ लगी हैं उनके काम की जांच हम कैसे करेंगे। तो पहले हम ये बात कर लेते हैं कि कितनी ऑक्सिलरियाँ हमारी Three Phase Loco में लगी हुई हैं। अगर हम अंडर फ्रेम की बात करें तो अंडर फ्रेम में हमारे लोको में दो MCP लगी हैं, MCP one and to, और ट्रांसफार्मर ऑयल पंप ये वन और टू लगे हैं दोनों साइड अंडर फ्रेम में। उसके अलावा अगर अपर फ्रेम में बात करें तो मशीन रूम नंबर वन में लगा हुआ है आपका O C B one, S R oil pump number one, scavenging blower जो Three Phase वाली है जो कि TMB और OCB के धूल को कणों को बाहर निकालती है वो लगी हुई है, और उसके अलावा TMB टू लगा हुआ है। ये इतनी तो Three Phase वाली हुई। और अगर सिंगल फेज़ की बात की जाए तो MRB वन लगा हुआ है और इस MRB का स्क्वेंजिंग ब्लोअर लगा हुआ है। साथ ही साथ अगर मशीन रूम नंबर टू में देखें तो उसमें भी OCB to मिल जाएगा, S R oil pump number two मिल जाएगा, स्क्वेंजिंग ब्लोअर Three Phase वाला मिल जाएगा और TMB one उसमें मिलेगा। साथ ही साथ सिंगल फेज़ वाले MRB टू और स्क्वेंजिंग ब्लोअर MRB का ये मिलेगा। तो आज बात करते हैं कि इन ऑक्सिलरियों की हम जांच कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हम अंडर फ्रेम में T F oil pump number one और टू की बात करते हैं कि इनकी जांच कैसे की जाएगी। तो ये अंडर फ्रेम में लगे हुए हैं, जहां हमारा ट्रांसफार्मर ऑयल का संप लगा हुआ है उसी के बगल में एक हमारा टीएफ ऑयल पंप लगा हुआ है। इसमें एक इनलेट पाइप आती है जो कि टैंक से तेल खींचता है और एक आउटलेट पाइप है जो हमारे अपर फ्रेम में जाता है, oil cooling unit number one में जाता है, जहाँ पे ट्रांसफार्मर ऑयल ठंडा होता है। हम इस इनलेट पाइप और आउटलेट पाइप पे हाथ लगा के भी ये महसूस कर लेंगे कि ये ट्रांसफार्मर ऑयल पंप चल रहा है कि नहीं। और कुछ लोगों में यहाँ नीचे में एक गेज दिया हुआ है जो कि हम नीचे की तरफ झुककर देखेंगे तो उस गेज में हमको निडल अगर उसकी फ्लक्चुएट है तो ये हमें पता चल जाएगा कि हमारा ट्रांसफार्मर ऑयल पंप चल रहा है। एसआर ऑयल पंप की बात अगर करें तो एसआर ऑयल पंप हमारा मशीन रूम नंबर वन में S R oil pump number one है और मशीन रूम नंबर टू में S R oil pump number two है।
हमारे कुछ S R G T O base हैं और कुछ S R I G B T base हैं। तो जी टी ओ में एस आर ऑयल पंप बाहर लगा होता है और आई जी बी टी में बाहर भी लग सकता है और इनसाइड भी लगा होता है। तो जिस लोको में एस आर ऑयल पंप बाहर लगा हुआ है तो उसमें उसके वाइब्रेशन के द्वारा हम ये समझ जाएंगे कि हमारा एस आर ऑयल पंप चल रहा है या नहीं चल रहा है। और जिसमें अंदर लगा हुआ है उसमें हम नहीं समझ पाएंगे क्योंकि उसको हम टच नहीं कर सकते हैं। ओ सी बी की जांच करने के लिए हम अंडर फ्रेम में आएंगे और बैटरी बॉक्स के ऊपर एक बड़ी सी जाली लगी है, उस जाली में से अगर हवा आ रहा है तो यानी हमारा ओ सी बी काम कर रहा है। अब अगर हम बैटरी बॉक्स नंबर वन के ऊपर से लगी जाली से हम हवा महसूस कर रहे हैं, इसका मतलब ओ सी बी वन हमारा काम कर रहा है। और बैटरी बॉक्स नंबर टू के ऊपर जाली में से हवा आ रहा है तो ओ सी बी टू काम कर रहा है। एक्चुअल में ये एक ऑयल कूलिंग यूनिट होती है और सबसे ऊपर छत पे जाली बनी होती है और वहीं पे ओ सी बी ब्लोअर हमारा लगा हुआ है। तो ये ऊपर से एटमॉस्फेयर से हवा खींचकर और नीचे इस जाली से फेंक देता है और इसी ऑयल कूलिंग यूनिट में हमारे टी एफ ऑयल और एस आर ऑयल ये दोनों इसमें आते रहते हैं, जिसके कारण हमारा ये टी एफ ऑयल और एस आर ऑयल हमारा ठंडा होता रहता है। टी एम बी यानी ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर के जांच के लिए हम कैब वन में लोको पायलट के नीचे खड़े रहेंगे और व्हील के बीच में से इस टाइप का हमको ट्रैक्शन मोटर में जाली दिखेगी। अगर उस जाली से हवा हमको आती हुई महसूस हो रही है, इसका मतलब हमारा टी एम बी वन काम कर रहा है। ऐसे ही अगर हम कैब टू में लोको पायलट के नीचे खड़े हैं और उधर से हवा हमको महसूस हो रही है, इसका मतलब T M B two working में है। जो टी एम बी और ओ सी बी का स्क्वेंजिंग ब्लोअर होता है उसके काम की जांच के लिए अगर हम व्हील नंबर चार और छः के बीच जो डक्ट लगा है उसमें से हवा फेंक रहा है, ये डक्ट होता है चौकोर सा और इसमें कॉलर बना हुआ होता है, अगर उसमें से हवा आ रही है तो इसका मतलब हमारा टी एम बी वन और ओ सी बी टू का जो स्क्वेंजिंग ब्लोअर है वो वर्किंग में है। इसी तरह व्हील नंबर सात और नौ के बीच जो डक्ट बना हुआ है अगर वहाँ से हवा आ रही है, इसका मतलब टी एम बी टू और ओ सी बी वन के स्क्वेंजिंग ब्लोअर वर्किंग में है। ये ए पी सेवन और ए जी नाइन के लिए है। ए पी फाइव में दो और चार नंबर व्हील के बीच में से होगा और दूसरा वाला जो स्क्वेंजिंग ब्लोअर है उसके लिए व्हील नंबर पाँच और सात के बीच में वो डक्ट बना हुआ है।
MCP के काम की जांच करने के लिए जो हमारा मेन कंप्रेसर है वो अंडर फ्रेम में दोनों तरफ लगा हुआ है। मशीन रूम नंबर वन के नीचे जो है उसको एम सी पी वन कहेंगे और जो मशीन रूम नंबर टू के नीचे है उसको एम सी पी नंबर टू कहेंगे। तो एम सी पी के चलने को देखकर हम ये समझ सकते हैं कि हमारा एम सी पी काम कर रहा है कि नहीं। साथ ही साथ चूंकि एम सी पी का काम है एम आर प्रेशर बनाना, तो अगर एम आर गेज में एम आर प्रेशर हमारा पूरा है तो भी इसका मतलब है कि हमारा एम सी पी वर्किंग में है। MRB के काम को चेक करना, MRB मतलब मशीन रूम ब्लोअर। तो मशीन रूम ब्लोअर जो एक नंबर है यानी एम आर बी वन, वो मशीन रूम नंबर वन में है। इसका काम होता है मशीन रूम में हमारे कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स जो लगा हुआ है कंट्रोल क्यूबिकल के नीचे, उसके अलावा बर वन को और बैटरी बॉक्स नंबर वन को ठंडा करना है। तो अगर बर के ऊपर हमको हवा महसूस हो रही है या एस बी वन के नीचे हमको हवा महसूस हो रही है तो इसका मतलब हमारा एम आर बी वन काम कर रहा है। इसी तरह एम आर बी नंबर टू हमारा मशीन रूम नंबर टू में लगा हुआ है। ये मशीन रूम ब्लोअर अगर काम कर रहा होगा तो हमको बर टू और थ्री जो कि एक ही हाउसिंग पे है उसके ऊपर हमको हवा महसूस होगी या एस बी टू के नीचे भी हमको हवा महसूस हो सकती है। एम आर बी चूँकि मशीन रूम नंबर के एकदम मिडिल में स्थित है और उसी के बगल उसका स्क्वेंजिंग ब्लोअर है, तो अंडर फ्रेम में कंप्रेसर के ऊपर एक छोटा सा डक्ट बना है दो बाई दो इंच का। अगर इसमें से हवा आ रहा है इसका मतलब मशीन रूम ब्लोअर का स्क्वेंजिंग ब्लोअर चल रहा है। अब अगर ये डक्ट मशीन रूम नंबर वन के नीचे है इसका मतलब एम आर बी वन का स्क्वेंजिंग ब्लोअर वर्किंग में है, और ये डक्ट अगर मशीन रूम नंबर टू के नीचे है वहाँ से हवा आ रही है इसका मतलब एम आर बी टू का स्क्वेंजिंग ब्लोअर वर्किंग में है। हमारे लोको में टी एफ आयल पंप और एस आर आयल पंप लगातार कार्य करते रहते हैं जब तक कि कन्वर्टर कार्यरत रहता है, और डीजे क्लोज करते ही हमारा एम आर बी और एम आर बी का जो स्क्वेंजिंग ब्लोअर है वो भी लगातार काम करता रहता है, चाहे ड्राइविंग मोड में हो चाहे कूलिंग मोड में हो। ये सिंगल फेज़ एम आर बी की बात हो रही है। और जो हमारा एम सी पी है वो एम आर प्रेशर आठ से दस के जी पर सी एम स्क्वायर के बीच लोडिंग और अनलोडिंग के हिसाब से स्टार्ट होता रहता है और बंद होता रहता है। बाकी जितने भी ब्लोअर हैं, चाहे वो ओ सी बी हो, चाहे टी एम बी हो, चाहे उसका स्क्वेंजिंग ब्लोअर हो, ये सब टेम्परेचर के हिसाब से काम करते रहते हैं। तो जब इनके काम की हम जांच कर रहे हैं तो ये चीज़ भी हमको ध्यान देना चाहिए, अगर वो कोई ब्लोअर नहीं चल रहा है तो ये भी हो सकता है कि उतना टेम्परेचर अभी ना हुआ हो, लेकिन जब ट्रबल शूटिंग में हमको उस ब्लोअर के काम की जांच करनी पड़ेगी तो इसी तरह काम की जांच करनी पड़ेगी जैसा कि अभी आपने वीडियो में देखा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.